दोस्तो एक भर फिर से स्वागत है आपका सीजी जी जोब टू पैंड जीरो पर तो दोस्तो आज हम फिर से चत्तुस गड़ के विया पुर जीला के तरफ से यहाँ पी रिक्रूट में लिकर उपस्ती था दोस्तो तो यहाँ पर यह जो विकेंसी है कारेला जीला खनी संस्था और यहां से कि इस प्रकार से आपको आधन करना है पूरी जानकारी जो है आपको आज के इस वीडियो में जानकारी प्राप्त हो जाएगा दोस्तो साथ ही अगर आप यह कलब विद्दाला में टीचर्स की वेकेंसी के बारे में नहीं जानते है तो उसका वीडियो मैं ने ब जानकारी प्राप्त कर सकते हैं साथ ही जो है मेडिकल में जो है आपे दोस्पदो की वेकेंसी के बरे में भी मैंने जानकारी पूरा डिटेल में दिया है दोस्तों जिसका वीडियो का लिंक आपको आई बटन पे मिल जाएगा साथ ही आप हमारे एबाउट सेक्शन में जाकर उस वीडियो को चगाउट कर सकते हैं, link description में मैंने और रेडी यहां पर दे दिया है दोस्तों, ठीक है, तो आज की इस वीडियो को start करने से पहले मैं जानकारी इसमें आपको बता दूँ कि इसमें आपको 9-5-2023 तक इसमें आपको आविधन करना होगा, कैसे करेंगे, तो एक मुस्तों मांदे की बात करने तो लेखापाल के लिए आपको 18-420 रुपया दिया जाएगा, भृत के लिए 11-360 रुपया इसमें वेतन आपको दिया जाएगा, दोनों पदों की संख्या की बात करें तो एक-एक पद जो है अनुलक्षित यहां पर दिया गया है दोस्त तो इसके हम सेक्शनिक योगता की बात करें तो चैन प्रक्रिया सबसे पहले यहां पर दिया गया है उसके बारे में देख लेते हैं तो इसमें जो है यहां पर आहरता भी दिया गया है कि चैन प्रक्रिया इसमें आपके सेक्शनिक योगता में मेरिट के अधार पर लिया ज है उपलब्द नहीं होने की स्थिती में सेवा निरुती लेखा पाले मलेखा परिक्षा उठ्टिने कैंडिडेट को साही ग्रेट वन के हिसाप से इसमें लिया जाएगा दोस्तों लेकिन जो कैंडिडेट इसमें फ्रेशर है वो तो आईदन जरूर करिए क्योंकि इसमें फ्रेसर केंडिडेट को सबसे पहले प्रात्मित्ता दिया जाएगा उपलब्द नहीं होने की स्थिति में जो है संगीदा से इसमें लिया जाएगा दोस्तों मैंने बता दिया है ठारा जारी प्रेसर आपको दिया जाएगा दाई तो क्या रहेगा उसके संबद में विज्ञान करीद द्यागा है तो इसका लोकान कीजिएगा भित्य के लिए हम बात करें तो इसमें एक एवर्ड जो है आठ्वी प्रिक्छोट्विने पचास प्रतीशत के साथ यहां पे आई श्रीमा एकी से चालिस वर्ष यहां पर होना चाहिए ठीक है इसमें भी मेरिट के अधार पर शेयर होगा दोस्तों तो आप आविदान करते समय जो है आविदाक छत्तुजगर राजय का मुल निवासी होना चाहिए चाहिए आप किसी भी जीले से हो इसके लिए एलिजी बार रहेंगे सक्षम प्राधिगारी द्वारा जारी निवास प्रमान पत्र आपको इसमें अटाच करना होगा सेल्फ उसको सेल्फ अटेस्टेट जरूर करना है आई समबंदी प्रमान पत्र के लिए आपको हाई स्कूर हाय सेकेंडरी और फिर मैट्रिकुलेशन सर्टिपिकेट अटाच करना होगा और भीत के लिए पांचवी का अंगसूची आपको अटाच करना होगा ठीक है और आविदाक इसमें आपका जो है अड्रेस लिखा हुआ पूना पता लिखा हुआ इसके अतरिक्त आविदन पत्र के साथ पांच रुपे का डांट टिकट जिसमें कि आपका पूरा अड्रेस लिखा होना चाहिए दो लिफाफ आपको अलग से उसमें अटैस्ट करना होगा दोस्तों ठी इसमें आपको इसमें आपको सब्सक्राइब करना होगा होगा झानकार है दोस्तों एक यही अपडेट थैप से इसमें कोई डाउट होगा तो एक कमेंट कीजेगा दोस्तों मिलते हैं नय वीदियो में नय जानकारी के साथ धेनावा दोस्तु